इधर सारंगढ़ में 35 से ज्यादा महिलाओं से ठगी की गई है। 4 लोगों के खिलाफ इस मामले में एफआईआर दर्ज हुई है। महिलाओं के नाम पर बाइक फाइनेंस पर ठगी की गई तो लोन पास करवाकर बाइकें बेच दी गई थी। किस्त चुकाने को लेकर नोटिस जब मिला तो खुलासा हुआ। सरिया बरमकेला थाना क्षेत्र का मामला बताया जा रहा है। 35 से ज्यादा महिलाओं से ठगी की गई है। महिलाओं के नाम पर बाइक फाइनेंस करवा ली गई और इस बात की जानकारी महिलाओं को जब नोटिस मिला उस बात के बाद हुई। इधर दुर्ग में ऑनलाइन शॉपिंग कंपनी से धोखाधड़ी का मामला सामने आया है। धोखाधड़ी करने वाले 5 आरोपी गिरफ्तार हुए। 3 मुख्य आरोपी फरार हैं जिनकी तलाश की जा रही है। बता दें करीब 45 लाख की धोखाधड़ी करने के आरोप हैं। 120 महंगे मोबाइल और लैपटॉप ऑर्डर किए थे। डिलीवरी बॉय बनकर धोखाधड़ी कर रहे थे। दुर्ग थाना पुलिस ने कार्रवाई की है। जानकारी लेंगे संवाददाता रॉबिन ठाकुर हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। रॉबिन, क्या कुछ जानकारी, किस प्रकार से ठगी करते थे ये आरोपी?
देखिए, अभी जब तक मैं आपको बता दूं कि ऑनलाइन का जो ठगी का जो सैंपल था कहीं ना कहीं दुर्ग जिले के शहरी इलाके में देखने को मिलता था, लेकिन अब जो है ऐसे शातिर लोग का जो रुख है अब गांव की तरफ चले गया। कहीं ना कहीं जो धमधा क्षेत्र है, ग्रामीण क्षेत्र पड़ता है और इसी जगह पर कई ऐसे लोग थे जो फ्लिपकार्ट से जुड़े हुए युवक थे, उनको झांसे में ले गया, उनके आईडी का इस्तेमाल किया गया, जिसके बाद उनके आईडी से ही मोबाइल का ऑर्डर किया गया। जब वो मोबाइल आया तो उसको कैश ऑन डिलीवरी पे पहले मोबाइल ले लिया गया, पैसा नहीं दिया गया और उन तमाम मोबाइल लगभग टोटल जो संख्या है मोबाइल का, लैपटॉप का और घड़ी का जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस थे उसका लगभग 112 संख्या है। उनमें से लगभग 90 डिवाइस को बरामद कर लिया गया है, जिसकी जो कीमत है लगभग 45 लाख रुपए बताई जा रही है। फिलहाल जो 3 शातिर मुख्य आरोपी है वही फरार है, जो 5 थे वो कहीं ना कहीं आंतरिक रूप से जरूर थे लेकिन पूरा उनका हाथ नहीं था, लेकिन कहीं ना कहीं जो मुख्य आरोपी है अभी गिरफ्त।
जी बिल्कुल, लेकिन इनसे पूछताछ के बाद उन तक पहुंचने की पुलिस कोशिश जरूर करेगी। रॉबिन, फिलहाल धन्यवाद आपका जानकारी साझा करने के लिए।